हम लोग का आज का ओपोनेंट है ये वाला वेलोक्रिप्टर यार गाइस। साइज में काफी ज्यादा छोटा है, सर के ऊपर क्राउन भी पहन के रखा है। ये तो इतना छोटा है, हमें तो टीरेक्स इसको मार के फेंक देगा यार। लेकिन वो क्या है ना कि चॉप हम लोगों ने टीरेक्स यहाँ पे खड़ा करना नहीं है, हम लोगों ने अपनी आर्मी खड़ी करनी है वो ऊपर। ये मैं क्या देख रहा हूँ, ये तो कुछ ज्यादा ही लंबी स्लाइड है यार। हाँ ना चॉप, ये वाली स्लाइड काफी ज्यादा ऊंची है और हम लोगों ने अपने यूनिट को खड़ा करना है बिल्कुल वहां पे ऊपर की तरफ। उसके बाद हम लोग का यूनिट ऊपर से आएगा नीचे और जब वो नीचे आएगा उसके बाद उसने डिफीट करना है इस वाले वेलोक्रिप्टर को। लेकिन यार हमें तो वेलोक्रिप्टर को डिफीट करना तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, लेकिन ये वाली स्लाइड बहुत ज्यादा खतरनाक है। ये तो आज का चैलेंज है shinchan. ऊपर से हम लोग की आर्मी नीचे की तरफ आएगी, स्लिप होगी, मुझे पता है कि काफी ज्यादा चोटें लगने वाली हैं उसको। लेकिन अगर हम लोग का यूनिट यहाँ तक सही सलामत पहुंच गया तो फिर उसके बाद उसने डिफीट करना है इस वाले वेलोक्रिप्टर को। इस वाले वेलोक्रिप्टर को मारना मुश्किल नहीं है, लेकिन स्लाइड से नीचे पहुंचना मुश्किल है यार। लगता है कि चॉप तू आज का चैलेंज समझ गया, लेकिन ये वाली स्लाइड काफी ज्यादा ऊंची है। हम लोग को फौरन से पहले इसके टॉप पे जाना है यार। गाइस ये लिटरली में बहुत ही ज्यादा लंबी स्लाइड है और मुझे इतना तो पता है कि नीचे गिर के कोई भी बचेगा नहीं। ऐसे कैसे नहीं बचेगा, मुझे बताओ कि पहले अपनी आर्मी कौन खड़ी करेगा यार। मैं तो सोच रहा हूँ कि सबसे पहले मैं अपनी आर्मी यहाँ पे खड़ी करूँ, लेकिन यार हमें मैं यहाँ पे अपना टीरेक्स खड़ा करूंगा। ठीक है, तो फिर इसका मतलब यह है कि पहली बारी shinchan करने वाला है। लेकिन देखो मेरी बात सुनो, यहाँ पे यूनिट्स की कोई भी लिमिट नहीं है, लेकिन हाँ एक रूल है इस वाले चैलेंज का, और वो ये है कि हम लोग अपनी आर्मी के एक ही तरह के यूनिट्स को खड़ा कर सकते हैं। तो फिर यार हमें मैं यहाँ पे ढेर सारे टीरेक्स को खड़ा करूंगा। ठीक है, तो shinchan के यहाँ पर आ चुके हैं छह टीरेक्स, और ये क्या कर रहा है shinchan ने अपनी आर्मी को माइनस कर दिया यार। गाइस ये धीरे धीरे आर्मी काफी ज्यादा होती जा रही है। थर्टीन यूनिट्स यहाँ पे shinchan ने खड़े किए हैं, shinchan बस कर दे। लेकिन यार हमें मैं सोच रहा हूँ कि मैं पूरी की पूरी जगह को भर दूं। जगह को भरने से क्या होगा shinchan, अगर एक टीरेक्स डिफीट होगा तो सारे के सारे डिफीट हो जाएंगे। लेकिन यार हमें तो ऐसा भी तो हो सकता है कि पीछे वाला टीरेक्स इसके ऊपर खड़ा होकर नीचे पहुंच जाए। अभी ठीक है shinchan, हम लोग ट्राई करके देखते हैं यार। गाइस सारे के सारे टीरेक्स आ रहे हैं नीचे की तरफ, और ये वाली स्लाइड लिटरली में काफी ज्यादा खतरनाक है। मेरे ख्याल से तो एंड पे कोई भी नहीं पहुंचेगा, इतनी स्पीड से जा रहे हैं बेचारे। मुझे पता है कि इन लोग को चोटें लग रही हैं, मर गए सारे के सारे टीरेक्स बेचारे मर चुके हैं यार। ये वाले तो मेरे ख्याल से वाकई में मर चुके हैं चॉप, लेकिन पीछे एक और रो आ रही है, और ये देखो भाई साहब रास्ते में ही डिफीट हो गए सारे के सारे। तो फिर यार हमें हम लोग जीतेंगे कैसे? जीतने के लिए कोई ना कोई प्लान बनाना पड़ेगा shinchan. लेकिन ये देखते रहे टीरेक्स को देख के मुझे काफी ज्यादा बुरा लग रहा है और मैं इसको रोक भी नहीं सकता हूँ यार। गाइस ये काफी ज्यादा स्पीड से नीचे जा रहा है, मगर एक सेकंड हम लोग देखते हैं कि नीचे कोई पहुंचा है या फिर नहीं यार। गाइस इसकी स्पीड काफी ज्यादा तेज है और नीचे गिर के तो वैसे भी ये नहीं बचेगा। ये तो रास्ते में डिफीट हो गया, टांगे वांगे इसकी टूट गई, एंड पे पहुंच के क्या ही करेगा यार। लेकिन चॉप मैं देखना चाहता हूँ कि ये नीचे किस तरह गिरता है। अभी तक तो काफी ज्यादा स्पीड से जा रहा है और फाइनली यार गाइस ये टीरेक्स नीचे पहुंच गया, लेकिन इसकी डेड बॉडी नीचे पहुंची है। बाकी टीरेक्स भी धीरे धीरे नीचे की तरफ आ रहे हैं, लेकिन shinchan वो क्या है ना कि तू जीत नहीं पाया है। इस वाले चैलेंज को क्लियर करने का मेरे पास एक बहुत ज्यादा ओपी प्लान है। मैं तो सोच रहा हूँ कि यहाँ पे हाइड्रा खड़े करता हूँ यार। प्लान तो चॉप तेरा काफी ज्यादा ओपी है, मानना पड़ेगा यार। गाइस हाइड्रा कितने खड़े किए हैं? दस हाइड्रा खड़े किए हैं इसने। लेकिन एक मिनट, अभी भी चॉप अपनी आर्मी को खड़ा करता जा रहा है और मेरे ख्याल से थर्टीन यूनिट्स हैं इसके। देखते हैं कि ये लोग एंड पे पहुंच पाते हैं या फिर नहीं यार। गाइस हाइड्रा के तो काफी ज्यादा मुंह होते हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि इनके पाँव सिर्फ और सिर्फ चार हैं। कितने ज्यादा भयानक लग रहे हैं यार। हाँ चॉप काफी ज्यादा भयानक लग रहे हैं और सारे के सारे हाइड्रा अभी तक जिंदा हैं। मुझे पता था कि यार गाइस ये लोग कुछ ना कुछ करेंगे, बहुत ही ज्यादा स्पीड से नीचे की तरफ जा रहे हैं। इसका मतलब यह है कि एक पॉइंट तो चॉप का होने वाला है। लेकिन यार हमें तो इस वाले चैलेंज के टोटल कितने पॉइंट्स हैं? shinchan जिसके भी तीन पॉइंट्स पहले हो गए वो जीत जाएगा, लेकिन मुझे पता है कि यार गाइस जब ये वाले हाइड्रा नीचे पहुंचेंगे तो फिर ये सब के सब डिफीट हो जाएंगे, क्योंकि इनकी एक तो स्पीड काफी ज्यादा तेज है। और गए भाई साहब सबके सब गए नीचे, सबके सब नीचे गए, लेकिन वेलोक्रिप्टर को मार दिया इन लोगों ने यार। मानना पड़ेगा यार गाइस ये हाइड्रा की आर्मी काफी ज्यादा ओपी थी। चॉप का एक पॉइंट हो गया है, अभी मुझे जीतने के लिए सिर्फ और सिर्फ दो पॉइंट चाहिए यार। हाँ चॉप तुझे दो पॉइंट चाहिए और काफी ज्यादा ओपी खेला है इसने। अगर तो एक हाइड्रा होता फिर तो वो डिफीट हो जाता, लेकिन चॉप की आर्मी के काफी ज्यादा हाइड्रा थे। मैं इस वाले चैलेंज को समझ गया हूँ हामिदा, मैं आपको जीत के दिखाऊंगा यार। रुक जा रुक जा चॉप, अभी तेरा एक पॉइंट हुआ है, लेकिन मेरी बारी अभी यार गाइस। मैं यहाँ पे ढेर सारे वेयरवुल्फ खड़े करने वाला हूँ, लेकिन ज्यादा भी नहीं यार गाइस, मेरे ख्याल से फिफ्टी वेयरवुल्फ यहाँ पे काफी रहेंगे और इनमें से कोई एक तो एंड पे पहुंचेगा। हाँ यार गाइस प्लान तो मेरा काफी ज्यादा ओपी है, देखते हैं कि ये वाले वेयरवुल्फ क्या करते हैं। प्लान तो आपका ओपी है, लेकिन ये काम नहीं करेगा ना यार। करेगा करेगा चॉप, अगर तेरे हाइड्रा जीत सकते हैं तो फिर मेरे वेयरवुल्फ भी जीत सकते हैं। अभी तक तो सारे के सारे जिंदा हैं यार गाइस, कितना ज्यादा ओपी लग रहा है इनको देख के। लेकिन यार हमें तो आपको क्या लगता है कि इनमें से कोई एक एंड पे पहुंचेगा क्या? shinchan मुझे तो लगता है कि सारे एंड पे पहुंचेंगे यार गाइस, कितनी ज्यादा स्पीड से आ रहे हैं। मुझे तो लगता है कि आपके पास भी बहुत ही ज्यादा ओपी प्लान है यार। प्लान तो चॉप तूने मेरा देख ही लिया यार गाइस, सारी की सारी वेयरवुल्फ की आर्मी है और ये देखो ये तीनों के तीनों एक साथ जा रहे हैं यार गाइस, कितने ज्यादा फनी लग रहे हैं। लेकिन पावर्स हैं इनके पास, जंपिंग पावर्स इनके पास होती हैं। एक तो ये बेचारा बीच में डिफीट हो गया, बल्कि नहीं यार गाइस ये अभी तक जिंदा है। और इनके काम देखो, ये दोनों के दोनों साथ नीचे जा रहे हैं, कितना ज्यादा अच्छा टीम वर्क कर रहे हैं। यही टीम वर्क हम लोग को चाहिए। मेरे ख्याल से हम लोग की ये वाली आर्मी जीत सकती है, बहुत ही ज्यादा ओपी खेल रहे हैं। थोड़े से वेयरवुल्फ हम लोग के पीछे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये आगे वाले जीत जाएंगे। मुझे लगा था कि सिर्फ मैं स्मार्ट हूँ, लेकिन यहाँ पे तो आप भी स्मार्ट हो यार। मुझे छोड़ चॉप, इसको देख यार गाइस, ये कितना ज्यादा ओपी कर रहा है। इन सारे के सारे वेयरवुल्फ की आपस में रेस लगी हुई है, लेकिन यहाँ पर ये ट्रैप था, ये वाला यार गाइस एक ट्रैप है, लेकिन मेरे वेयरवुल्फ अभी तक जिंदा है। ये पहुंचा एंड पे और गया भाई साहब। ये वाला वेलोक्रिप्टर अभी बचेगा नहीं, क्योंकि वेयरवुल्फ बहुत ज्यादा खतरनाक होता है, वेलोक्रिप्टर को नहीं छोड़ेगा। लेकिन ये वाला वेलोक्रिप्टर अभी तक जिंदा है यार, वही मैं देख रहा हूँ चॉप ये अभी तक जिंदा कैसे है, इसको डिफीट होना चाहिए। और गया यार गाइस, फाइनली ये वाला वेलोक्रिप्टर डिफीट हो गया है और मेरी वेयरवुल्फ की आर्मी अभी तक नीचे आ रही है। इसका मतलब ये है कि आपको भी जीतने के लिए दो पॉइंट चाहिए यार। करके दिखाऊंगा चॉप, ये वाला चैलेंज तो मैं ही जीतूंगा। लेकिन यार हामिद मेरे पास भी बहुत ज्यादा ओपी प्लान है। मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे गोरोज की आर्मी को खड़ा करूं। shinchan गोरो पता नहीं क्या सोच के तू खड़ा कर रहा है, लेकिन ठीक है मेरे ख्याल से ये नहीं जीत पाएंगे। मुझे भी ऐसा लगता है गोरो तो कभी भी नहीं जीत पाएंगे, इनका वेट बहुत ज्यादा होता है यार। लेकिन यार चॉप गोरो की हेल्थ तो बहुत ज्यादा होती है। shinchan मैंने तुझे बोला था कि एक ही कैटेगरी के यूनिट्स को खड़ा करना है। इसीलिए तो हामिद मैंने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ गोरो की आर्मी को खड़ा किया है। गोरो की आर्मी को खड़ा किया है, लेकिन डिफरेंट कलर्स के हैं, बीच में मैका गोरो भी है और ये वाले गोरोज भी हैं। लेकिन खैर है यार गाइस थर्टी थ्री यूनिट्स हैं shinchan के। देखते हैं कि इनमें से कोई एक एंड पे पहुंच पाता है या फिर नहीं। जहां तक मुझे लगता है ये लोग यहीं पे गिर के डिफीट हो जाएंगे। हैं तो ये लोग बहुत ज्यादा खतरनाक, मगर एक सेकंड यार गाइस अभी तक ये लोग सर्वाइव कर रहे हैं। हम लोग हेल्थ बार को ऑन करते हैं, मेरे ख्याल से गोरोज भी एंड तक पहुंच सकते हैं। स्लाइड तो काफी ज्यादा खतरनाक थी, लेकिन गोरो बहुत ज्यादा स्पीड से जा रहे हैं नीचे की तरफ। लिटरली में यार गाइस इनका वेट बहुत ज्यादा है ना, इसलिए इनको नीचे जाने में ज्यादा दिक्कत नहीं हो रही है। लेकिन हम लोग का कैमरा भी बहुत तेज है, भाई साहब गए सारे के सारे गोरो गए। अभी ये लोग बेचारे यहाँ पे बचेंगे नहीं लिटरली में यार गाइस। ये एक गोरो बहुत ज्यादा ओपी खेल रहा है और मुझे लगता है कि ये भी गिरेगा। गया भाई साहब, ये वाला गोरो भी गया। और मुझे इतना पता है कि जब ये नीचे गिरेगा तो फिर उसके बाद ये बचेगा नहीं, मर गया यार गाइस। ये वाला गोरो डिफीट हो गया है और बाकी गोरो भी डिफीट हो गए, बल्कि नहीं ये वाला गोरो जिंदा है। हाँ यार गाइस एक गोरो जिंदा है और इसने वेलोक्रिप्टर को डिफीट कर दिया। मानना पड़ेगा यार गाइस बहुत ही ज्यादा ओपी बैटल किया है। सारे के सारे गोरोज मर गए हैं, सिर्फ और सिर्फ एक दो बचा है बीच में से। एक दो नहीं, सिर्फ और सिर्फ ये वाला बचा है यार। वही मैं देख रहा हूँ चॉप, सिर्फ और सिर्फ ये वाला गोरो बचा है। एक मिनट अभी हम लोग चेक करते हैं, एक दो तीन चार पांच छह, छह गोरो बचे हैं। थर्टी थ्री यूनिट shinchan ने खड़े किए थे, जिनमें से सिर्फ और सिर्फ छह ने सर्वाइव किया है और ये वाला वेलोक्रिप्टर डिफीट हो गया। तो फिर यार हमें मेरा भी एक पॉइंट हो गया। हाँ shinchan तेरा भी एक पॉइंट हो गया है, लेकिन मुझे लगता नहीं था कि गोरो जीतेंगे। बट यार गाइस shinchan का भी एक पॉइंट हो चुका है। लेकिन अभी यहाँ पे मेरी बारी आती है, आपको पता ना कि मैं कितना एक्सपर्ट हूँ यार। अबे यार गाइस ये रैंथोन खड़े कर दिए चॉप ने। रैंथोन बहुत ज्यादा ओपी है। अगर गोरो एंड तक पहुंच सकते हैं तो फिर यार गाइस ये रैंथोन भी मेरे ख्याल से एंड पे पहुंचेंगे, लेकिन ये जगह बहुत ज्यादा लेते हैं। shinchan के तो थे थर्टी थ्री गोरोज और चॉप के देखते हैं कि कितने रैंथोन्स यहाँ पर आते हैं। अभी तक तो जगह बहुत ही थोड़ी सी रह गई है चॉप के पास, मेरे ख्याल से ज्यादा रैंथोन नहीं आ सकते हैं। हाँ यार गाइस क्योंकि जगह ज्यादा नहीं है ना, नाइनटीन रैंथोन आ चुके हैं। सारी की सारी आर्मी को माइनस करूंगा यार। क्यों चॉप आर्मी को माइनस क्यों किया है? क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मेरे ज्यादा से ज्यादा रैंथोन यहाँ पे खड़े हो जाएं। स्मार्ट है यार गाइस चॉप भी काफी ज्यादा स्मार्ट है और अभी वाला इसका प्लान बहुत ज्यादा ओपी है। मुझे लगता है कि ट्वेंटी या फिर थर्टी रैंथोन चॉप के यहाँ पर आ सकते हैं। थर्टी से ज्यादा तो मुश्किल है, लेकिन हो सकता है कि थर्टी रैंथोन यहाँ पर आ जाएं। फिलहाल तो इसके थर्टीन आ चुके हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरे ट्वेंटी रैंथोन यहाँ पर आ जाएं यार। ट्वेंटी मुश्किल लग रहा है, लेकिन देखते हैं यार गाइस। आ गए ट्वेंटी रैंथोन यहाँ पर आ चुके हैं। काफी ज्यादा स्मार्ट है चॉप। ट्वेंटी टू रैंथोन इसने यहाँ पे खड़े कर दिए हैं और ये सारे के सारे एलियंस होते हैं। पावर्स तो आप लोग को इनकी पता होगी, बहुत ही ज्यादा ओपी है ये। लेकिन चॉप तो कोई भी जगह नहीं छोड़ रहा है। मुझे लगता है कि अब की बारी ये जीत जाएगा। और एक मिनट, ये क्या कर रहा है? ये वाला दरवाजा मैंने माइनस कर दिया यार। दरवाजा माइनस नहीं कर सकता तू। ट्वेंटी थ्री यूनिट्स हैं चॉप के। देखते हैं कि ये लोग क्या करते हैं यार गाइस। हैं तो ये भी बहुत ज्यादा ओपी। मुझे जीतने के लिए सिर्फ और सिर्फ दो पॉइंट चाहिए और मुझे लगता है कि मैं जीत जाऊंगा यार। देखते हैं चॉप गोरोज ने तो बहुत ज्यादा ओपी खेला था और अभी रैंथोन भी काफी ज्यादा अच्छा खेल रहे हैं, इनकी स्पीड थोड़ी सी स्लो है यार गाइस, ये काफी ज्यादा स्लोली स्लोली नीचे की तरफ आ रहे हैं। लेकिन मजे की चीज ये कि इनके पाँव देखो यार गाइस, ग्रिप इनकी कितनी ज्यादा ओपी है। अब अगर इनकी ग्रिप इतनी ज्यादा ओपी होगी तो फिर ये लोग जीत जाएंगे यार गाइस। ये मैं क्या देख रहा हूँ, एक भी रैंथोन अभी तक डिफीट नहीं हुआ है। सारी की सारी आर्मी स्पीड से जा रही है नीचे की तरफ। चॉप का प्लान बहुत ही ज्यादा ओपी है, इसका मतलब यह है कि भाई साहब चॉप जीतने वाला है। मुझे भी ऐसे लगता है कि मैं जीतूंगा यार। इसके बाद मेरी बारी है, मुझे भी कुछ ना कुछ सोचना होगा। लेकिन चॉप के लगता है कि दो पॉइंट्स हो जाएंगे, लेकिन यार हमें तो ये वाले रैंथोन नीचे गिर के डिफीट भी तो हो सकते हैं। हाँ होने को तो हो सकते हैं shinchan, लेकिन ये डिफीट होंगे नहीं ना। देख अभी तक ये लोग कितना ज्यादा ओपी खेल रहे हैं। सबसे आगे ये वाला रैंथोन है और पीछे भी चॉप की पूरी की पूरी आर्मी आ रही है यार गाइस। डिफीट होने का तो चांस है ही नहीं। मुझे लगता है कि ये वाला पॉइंट चॉप को मिलेगा। अभी तक आपको लगता है मैं तो हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि ये वाला पॉइंट मुझे मिलेगा यार। मुझे भी ऐसा ही लगता है यार गाइस। ये नीचे की तरफ खड़ा हुआ है वेलोक्रिप्टर, जो कि थोड़ी देर के अंदर बेचारा डिफीट होने वाला है। सर के ऊपर क्राउन पहन के खड़ा हुआ है, इसको पता ही नहीं है कि एलियन का किंग आ रहा है सामने की तरफ यार। पता है इसको, अच्छे से पता है। और एक सेकेंड, ये वेलोक्रिप्टर किधर जा रहा है? मेरे ख्याल से अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन रैंथोन से अपने आप को कौन ही बचा पाएगा लिटरली में यार गाइस। इतने खतरनाक मुक्के मारते हैं ना ये कि मैं आप लोग को क्या ही बताऊं। जीत गया मैं, मेरे दो पॉइंट्स हो चुके हैं यार। अभी चॉप के दो पॉइंट्स हो चुके हैं, मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। सोच रहा हूँ कि वुली मैमूथ को खड़ा कर दूं यार गाइस। वुली मैमूथ भी काफी ज्यादा ओपी है। उसके बाद मेरे पास कौन सी ऑप्शन है? कोई अच्छी सी ऑप्शन है ही नहीं। हाँ एक सेकेंड, एक मिनट एक मिनट, किधर गए वो कीड़े, किधर गए? ये रहे मेंटिस यार गाइस। मेंटिस वाला प्लान है मेरे पास। मुझे लगता है कि मेंटिस जीतेंगे, लेकिन मेंटिस में सारे के सारे यहाँ पे खड़े करने वाला हूँ। इतना नुबड़ा प्लान मैंने सोचा नहीं था यार। रुक जा रुक जा चॉप, मैं तुझे जीत के दिखाऊंगा। थोड़े से हम लोग ये वाले मेंटिस खड़े करेंगे। कितनी आर्मी हो गई है मेरी? सेवनटीन यूनिट्स हो चुके हैं, मेरे ख्याल से ट्वेंटी काफी रहेंगे। हाँ यार गाइस ट्वेंटी, बल्कि नहीं एक यूनिट के खड़े करने की जगह है ही नहीं, तो ठीक है कोई बात नहीं यार गाइस ट्वेंटी हो गए। मेरे ख्याल से एक नीचे गिर गया, बल्कि नहीं यार गाइस ट्वेंटी यूनिट्स हम लोग के यहाँ पर आ चुके हैं। और इनमें से एक मेंटिस को तो मैं अपने साथ लेके जाने वाला हूँ नीचे की तरफ। आपको नीचे देख के डर नहीं लग रहा क्या यार? नहीं चॉप, डर नहीं लग रहा है, मेरा मेंटिस अटैक भी कर सकता है। और एक मिनट यार गाइस, अभी ये स्लिप हो गया है लिटरली में यार गाइस। ये देखो मैं स्लाइड करके जा रहा हूँ नीचे की तरफ। बाकी तो सारे के सारे मेंटिस चल के जा रहे हैं, लेकिन मैं स्लाइड करके जा रहा हूँ। बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। मगर एक मिनट, मुझे इसको चलाना होगा यार गाइस। अगर ये चलेगा तो बचेगा, लेकिन स्लाइड करके ज्यादा मजा आ रहा है यार गाइस। कितनी ज्यादा स्पीड से जा रहा हूँ। सबसे आगे अभी तक मैं ही हूँ, पीछे मेरी सारी की सारी आर्मी भी आ रही है, लेकिन मैं सबसे आगे इसलिए हूँ क्योंकि मैं जा रहा हूँ स्लाइड करके। काफी ज्यादा मजा आ रहा है और मुझे लगता है कि अभी मैं जीत जाऊंगा। यहाँ पे थोड़ी सी मुझे ब्रेक मारनी है और गया भाई साहब। ये वाला वेलोक्रिप्टर मैं ही डिफीट करूंगा, क्योंकि सबसे पहले नीचे पहुंचा हूं मैं। और एक मिनट यार गाइस, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। बाकी मेंटिस ऊपर की तरफ है और अभी सबसे नीचे मैं ही हूँ। एक काम करता हूँ कि यहाँ पे चेक करता हूँ, ये वाला वेलोक्रिप्टर कुछ ज्यादा ही खतरनाक है। अबे मारो मेंटिस इसको, जल्दी करो, डिफीट करो इसको। गया भाई साहब, वेलोक्रिप्टर डिफीट हो गया है। इस वाले वेलोक्रिप्टर को आपने खुद डिफीट किया यार। हाँ ना चॉप, मेरे भी दो पॉइंट्स हो चुके हैं यार गाइस। मेंटिस के ऊपर बैठ के मजा आ गया है। लेकिन यार हामिद मैं क्या करूंगा, मेरा अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट है। हाँ shinchan, पॉइंट तो तेरा एक ही है, अभी तुझे कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा। तो फिर यार हामिद मैं एक काम करता हूँ कि स्कॉच को खड़ा करता हूँ। shinchan अभी तू एक काम करके तू अपनी मर्जी के सारे के सारे यूनिट्स को खड़ा कर सकता है। तो फिर यार हम इतने साथ में ढेर सारे कॉजरॉक डीमन खड़े करूंगा। कॉजरॉक डीमन वाली ऑप्शन भी अच्छी है। और ये मैं क्या देख रहा हूँ भाई साहब, ऑगर लॉर्ड को भी लेकर आ गया shinchan। बस कर दे, मेरे ख्याल से इतना काफी है। काफी ज्यादा अलग अलग तरह के यूनिट shinchan ने खड़े कर दिए हैं, लेकिन मुझे लगता है कि अभी shinchan जीतेगा। इन वाले स्कॉर्च की स्पीड काफी ज्यादा तेज है यार गाइस। ये इन्फर्नल्स की आर्मी है। मुझे लगता है कि shinchan अभी जीत सकता है क्योंकि shinchan का भी सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट है। ये वाला कॉजरॉक डीमन बेचारा यहाँ पे गिर के डिफीट हो गया है, लेकिन ये वाले कॉजरॉक डीमंस अभी तक जिंदा है। मेरे ख्याल से ये लोग जीत जाएंगे और गए, लगता है कि डिफीट हो गए। हाँ यार गाइस ये डिफीट हो गए, बट नहीं यार गाइस ये वाला जिंदा था। वेलोक्रिप्टर को मार के खुद भी डिफीट हो गया और shinchan के भी दो पॉइंट्स हो चुके हैं। अभी आपको पता है ना कि मुझे जीतने के लिए एक पॉइंट चाहिए यार। हाँ मुझे पता है चॉप तुझे जीतने के लिए एक ही पॉइंट चाहिए और मुझे लगता है कि चॉप जीत जाएगा। दो पॉइंट्स चॉप के भी हो गए हैं, shinchan के भी हो गए हैं, मेरे भी हो गए हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि अभी चॉप की बारी है और देखते हैं कि चॉप क्या खड़ा करता है। सारे के सारे ओपी यूनिट्स को तो हम लोगों ने ट्राई कर लिया, अभी पीछे कुछ बचा ही नहीं है। लगता है कि आप भूल गए हो, पीछे और भी बहुत ज्यादा ओपी ऑप्शन है यार। कौन सी ऑप्शन है मुझे भी बता चॉप। मैं तो सोच रहा हूँ कि यहाँ पे वूली महमूद खड़ा करूँ यार, मेरा वाला प्लान था, लेकिन ठीक है देखते हैं कि यार गाइस ये जीत पाते हैं या फिर नहीं। और आधे वूली महमूद तो पहले ही नीचे की तरफ जा रहे हैं। मेरे ख्याल से ये वाला प्लान चॉप का काम नहीं करेगा। काफी ज्यादा वूली महमूद यहाँ पे खड़े कर दिए हैं। और ये मैं क्या देख रहा हूँ, साथ में डैड उनको भी खड़ा कर रहा है। सिर्फ डैड नहीं, साथ में टेरर बर्ड को भी खड़ा करूंगा यार। इतनी ज्यादा आर्मी डिफरेंट टाइप के यूनिट्स खड़े कर रहा है चॉप। ठीक है देखते हैं कि इनमें से कोई एक एंड पे पहुंचता है या फिर नहीं। एक मिनट भाई साहब, ये मैं क्या देख रहा हूँ, ये वाले वुली महमूद तो कुछ ज्यादा ही तेज है यार गाइस। बैटल स्टार्ट किया नहीं है और ये पहले ही नीचे पहुंच गया है, लेकिन जिंदा नहीं पहुंचेगा। मुझे इतना तो पता है कि इसकी डेड बॉडी नीचे जाने वाली है। और गया गया, बच गया क्या? मुझे तो लगता है कि बच गया यार। डिफीट हो गया चॉप, तेरा वुली महमूद डिफीट हो गया है। अभी हम लोग चल के देखते हैं ऊपर की तरफ क्या हो रहा है यार गाइस। सारे के सारे हाथी बेचारे डिफीट होते जा रहे हैं लिटरली में यार गाइस। कोई भी वुली महमूद जिंदा नहीं है। और इसके काम देखो ये क्या कर रहा है, इतनी स्पीड से जा रहे हैं नीचे की तरफ। मुझे लगा था कि चॉप जीत जाएगा और एक सेकंड ये गधे भी जा रहे हैं नीचे। मेरे ख्याल से ये कुछ ना कुछ करेंगे यार गाइस। ये डैड ऑन बहुत ज्यादा ओपी है। वुली महमूद एक पहुंच गया एंड पे। अबे यार गाइस ये पता नहीं कैसे पहुंच गया एंड पे। सारी की सारी मेरी आर्मी, मैंने आपको बताया ना कि मेरी आर्मी बहुत ज्यादा ओपी है यार। पता नहीं कैसे पहुंच गया यार गाइस, सारी की सारी आर्मी डिफीट हो गई है और ये वुली महमूद अभी तक जिंदा है। ऐसा कैसे हो सकता है? अरे यार हमें तो मुझे लगता है कि चॉप ने चीटिंग की है, चीटिंग की है या फिर क्या किया है, लेकिन पता नहीं यार गाइस कुछ अजीब सा ही सीन हो गया है। तो फिर यार हमें तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब तो shinchan चॉप जीत गया, लेकिन पता नहीं कैसे जीता यार गाइस, मैंने इसको देखा नहीं था। ये मेरा प्लान था ना, आपको मेरा प्लान कैसा लगा यार? प्लान तेरा अच्छा है। तो यार गाइस ये वाला चैलेंज चॉप जीत गया है। इस वाले गेम प्ले को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। अगर आप लोग को ये वाला गेम प्ले ओपी लगा हो तो यार गाइस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आप लोग से मिलता हूँ एक और गेम प्ले के अंदर। Till then take care and bye bye.